Hey guys, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पोल्स के बारे में, which pole is colder. Polar bear के अकॉर्डिंग North pole जो है वो ज़्यादा colder है, लेकिन उसी के साथ जो हमारे पेंगुइन्स है वो आर्ग्यू करते हैं कि no, south pole is a lot colder than north pole. तो अब ये आर्ग्यूमेंट में देखते हैं कि कौन जीतता है, कौन सा पोल जो है वो ज़्यादा colder है। सो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें एंड कमेंट करें। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सो, इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पोल्स कहाँ पर होते हैं। तो ये बीच में हमारा इक्वेटर होता है जो हमारे अर्थ को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है। उसी के साथ इसके 90 डिग्री में जो हमारे पास नॉर्थ हेमिस्फेयर है उसमें आ जाता है North pole, और उसी तरह सदर्न हेमिस्फेयर में हमारे पास आ जाता है हमारा South pole. तो ये बहुत एक्सट्रीम पॉइंट्स होते हैं हमारे अर्थ के। और शॉर्ट एंड सिंपल आंसर इसका ये है कि both the Arctic in the north pole and the Antarctic in the south pole are cold, की दोनों ही पोल्स बहुत ज़्यादा ठंडे हैं because they do not get any direct sunlight. तो यहाँ पर हमारे जो सन की रेज हैं वो डायरेक्ट नहीं पड़ती, जिनकी वजह से हमारे दोनों ही जो पोल्स हैं वो बहुत ज़्यादा ठंडे हैं। However the south pole is a lot colder than the north pole. तो अब यहाँ पर शॉर्ट सिंपल आंसर इस वीडियो में ये है कि जो हमारा South pole है वो North pole से ज़्यादा कोल्ड है, लेकिन वो इतना ज़्यादा कोल्ड क्यों है वहाँ पर, तो इस वीडियो में हम यही देखेंगे। सबसे पहले इसका हम जो मेन रीज़न है वो देखते हैं कि जो Antarctica है या arctic है ये टू कोल्डेस्ट प्लेसेस हैं ऑन अर्थ, और सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशंस की वजह से यहाँ पर ये जो हमारे दो पोल्स हैं अर्थ के वो सबसे ज़्यादा कोल्ड पाए जाते हैं। The polar regions are known for their vast glittering ice caps, uniquely adapted wild life and snow covered peaks. तो यहाँ पर ग्लिटरिंग आइस कैप्स दिखेंगी क्योंकि थ्रू आउट द ईयर यहाँ पर जो है वो स्नो कवर्ड रहती हैं हमारी जितनी भी पीक्स होती हैं। और उसी के साथ जो यहाँ पर हमारी वाइल्ड लाइफ मिलेगी या फिर फौना या फ्लोरा मिलेगा वो दोनों ही बहुत ही यूनिकली अडेप्टेड स्पीशीज होंगी, क्योंकि यहाँ पर इतने एक्सट्रीम कंडीशंस में सर्वाइव करना ईजी नहीं होता। सो South pole में अगर हम बात करें हमारे फौना की तो यहाँ पर हमें मिलते हैं पेंगुइन्स और North pole में हमें मिलते हैं पोलर बियर्स। तो मेन जो दो हमारे फौना में या हमारे दो एनिमल्स में जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है वो पोलर बियर एंड पेंगुइन में रहता है। जो पेंगुइन होते हैं वो South pole में होते हैं और ये सबसे ज़्यादा कोल्ड को टॉलरेट कर पाते हैं, इसलिए South pole जैसी ठंडी जगह पर भी पेंगुइन्स हमें मिल जाते हैं। और उसी के साथ जो हमारे arctic टर्न है या फिर हमारी सील्स हैं या फिश हैं, ये हमें both north and south pole में देखने को मिलते हैं। So it may come as a surprise that the Antarctica is colder than the Arctic. In fact the Antarctica is much colder than the Arctic. और यहाँ पर इनसे रिलेटेड बहुत सारे रीजंस हैं कि जो हमारा Antarctica है वो arctic से इतना ज़्यादा ठंडा क्यों है।
सो, जो मेन रीजन है जो Antarctica जो है वो arctic से ज़्यादा ठंडा है, क्योंकि जो Antarctica है it is land mass surrounding by ocean. तो जो हमारा Antarctica है ये कॉन्टिनेंट है and it is surrounded by an ocean which is Southern Ocean. तो हमारे जो South pole में जो हमें ओशन मिलता है उसे हम बोलते हैं Southern ocean. और इससे रिलेटेड एक और फैक्ट है कि जो हमारा Southern ocean है ये सबसे यंगेस्ट ओशन है और सबसे ओल्डेस्ट जो है वो हमारा पैसिफिक ओशन है। सो, उसके बाद हम बात करते हैं कि हमारे Antarctica कॉन्टिनेंट है उसके अराउंड हमें वाटर बॉडी देखने को मिलती है जो आता है हमारा Southern ocean. लेकिन उसी से ऑपोजिट जो हमारा arctic है वो एक खुद में सी है, या arctic सी, या फिर हम उसको Arctic ocean भी बोलते हैं क्योंकि वो बहुत ही छोटा ओशन है which is surrounded by land mass, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स हैं जो उसके साथ अपनी बाउंड्री SHARE करते हैं। सो ये, ये दो ऑपोजिट कंडीशंस हैं जिनकी वजह से जो Antarctica है वो बहुत ज़्यादा ठंडा है as compare to the Arctic region. Antarctica also has a much higher average elevation than the Arctic and the Antarctic ice sheet is bigger and thicker than the ice in the Arctic. कि जो Antarctic की आइस शीट है हमारे पास वो बहुत ज़्यादा बड़ी है, बहुत लार्ज एरिया को कवर करती है और उसी तरह जो उसकी थिकनेस है वो भी बहुत ज़्यादा है as compare to Arctic ice sheets. सबसे पहले बात करते हैं अंटार्कटिक रीजन की, which is dominated by the Arctic Ocean. तो यहाँ पर जो हमारे पास arctic circle आता है उसी में हमारे पास आता है Arctic ocean और ये सारा हमारा वाटर बॉडी है जो आता है North pole में and which covers the northern extreme of the globe from Canada to Russia and the northern Europe. तो यहाँ पर तीन कॉन्टिनेंट्स हैं जो इसके साथ अपनी लैंड बाउंड्री SHARE करते हैं। सबसे पहले आ जाता है North America. North America continent जो है उसका Alaska, Canada and Baffin Island या फिर जो हमारा ग्रीनलैंड है वो इसके साथ अपनी बाउंड्री SHARE करते हैं। उसी तरह जो हमारा सेकंड कॉन्टिनेंट आ जाता है वो है एशिया, और एशिया का जितना भी हमारा रशिया वाला पार्ट है या फिर हमारा साइबेरियन रीजन है और नॉर्वे, हमारा सारा जो एरिया है वो इसी Arctic ocean के साथ अपना बाउंड्री जो है वो SHARE करता है। और थर्ड हमारे पास जो कॉन्टिनेंट आता है वो है Europe. The Arctic Ocean is surrounded by several land masses including Norway, Russia, the US, US का जो हमारे पास अलास्का कंट्री है, Canada and Denmark in Greenland and Iceland. तो यही सारे एरियाज हैं जो हमारे arctic circle के साथ अपनी बाउंड्री SHARE करते हैं, क्योंकि arctic circle एक वाटर बॉडी है। सो इसी के सराउंडिंग में जो जितने भी हमारे पास लैंड मास आते हैं वो हमारे आते हैं थ्री कॉन्टिनेंट्स के। इसी के साथ जो हमारा Antarctica है which is a continent completely surrounded by the Southern Ocean. तो ये जो हमारे पास एरिया है South pole में, ये आ जाता है हमारा Southern ocean, और उसी के बीच में हमारे पास जो हमारा सेवेंथ कॉन्टिनेंट आता है जो है कि एक आइसोलेटेड कॉन्टिनेंट है और 1000 किलोमीटर्स अवे है फ्रॉम साउथ अमेरिका।
तो इस कॉन्टिनेंट के आइसोलेटेड होने का रीज़न ये भी है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम या फिर हम बोले कि हार्श कंडीशंस हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जो ह्यूमंस का सर्वाइवल है वो बहुत ज़्यादा टफ है और यहाँ पर बहुत ही कम स्पीशीज जो हैं वो फ्लोरा एंड फौना की देखने को मिलती हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट सारा ही एरिया इसका अब मोर देन 90% जो बोलते हैं ग्लेशियर्स हैं अर्थ पर, वो हमारे Antarctica में ही पाए जाते हैं। अब क्वेश्चन आता है why are the pole so cold की ऐसे क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से जो हमारे पोलर रीजन्स हैं सिर्फ वही इतने ज़्यादा ठंडे क्यों हैं। सो फर्स्ट जो हमारे पास इसका रीजन आता है वो आता है डार्क विंटर्स। अब dark 6 months over the winter the sun doesn't rise over the horizon within the polar circle which is sixty six and half north and south. Without the warming effect of the direct sunlight the poles get very very cold. तो अर्थ जब रोटेट करती है तो वो अपने एक टिल्ट पर रोटेट करती है। जो अर्थ का एक्सिस होता है वो 23 एंड हाफ डिग्रीज जो है वो टिल्टेड है, जिसकी वजह से हमारी जो अर्थ है उस पर डायरेक्ट सनलाइट जो हमारे पोल्स तक है वो नहीं पहुँच पाती और उसी वजह से जो 6 मंथ्स होते हैं हमारे विंटर सीजन के वहाँ पर एक्सट्रीम कोल्ड रहती है, क्योंकि जो हमारी सनलाइट है वो पोल्स तक नहीं जा पाती, जिसकी वजह से यहाँ पर जब कोई वार्मिंग इफेक्ट नहीं होगा, डायरेक्ट सनलाइट नहीं होगी, तो पोल्स पर जितनी भी आइस है या प्रेसिपिटेशन है वो स्नो के फॉर्म में होगी और यहाँ पर कंप्लीट फ्रोजन जो एरिया है वो रहेगा through out the year. Next हमारे पास आता है एंगल ऑफ सनलाइट। तो जैसे ही विंटर के बाद जो हमारा समर सीजन आएगा उसमें भी जो हमारे एरियाज होंगे नॉर्थ एंड south pole के एक्सट्रीम पॉइंट्स होने की वजह से यहाँ पर अभी भी जो हमारी सनलाइट है वो बहुत कम आएगी, क्योंकि जो इक्वेटोरियल रीजन होता है यहाँ पर जो सनलाइट है उसको शॉर्ट डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता है और उसी तरह जो हमारी सनरेज आएँगी हमारे पोलर रीजन्स में उनको ज़्यादा एटमॉस्फेयर जो लेयर होगी उससे क्रॉस करके जाना पड़ेगा और जो डिस्टेंस है वो बढ़ जाएगा, जिनकी वजह से जो यहाँ पर डिस्टेंस से जब हमारी रेस ट्रैवल करेंगी तो जो उनमें पावर होगी, जो इंसुलेशन होगी वो ऑब्वियसली कम हो जाएगी, जिसकी वजह से जो हमारे पोल्स हैं वो लेस सनलाइट रिसीव करेंगे और उसी तरह जो यहाँ पर हमारी एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा कोल्ड रहेंगी और यहाँ पर मेल्टिंग भी है आइस की वो बहुत कम होगी। हमारे पास आता है लॉट्स ऑफ आइस। तो Antarctica जो रीजन है वो ऑलमोस्ट सारा ही आइस कवर्ड है। 90% हमारे अर्थ की जितनी भी आइस है वो यहीं पर मिलती है and large reserves of ice having a cooling effect on the air temperature above the ice. तो आइस के ऊपर जितना भी हमारा एयर रहेगी वो ऑब्वियसली ठंडी रहेगी, क्योंकि यहाँ पर जितनी सनलाइट आएगी वो यहाँ से रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। And both the Arctic and Antarctica have large ice sheets and seasonal sea ice, क्योंकि जो arctic है वो एक सी है, सो यहाँ पर जब प्रेसिपिटेशन होती है तो सीजनल आइस भी आती है and both of which help keep the poles cold की इसी वजह से जो हमारे पोल्स होते हैं वो हमेशा ठंडे रहते हैं और यहाँ पर हमेशा ये स्नो कवर्ड रहते हैं।
तो हमारे पास जो रीज़न आता है वो आता है लार्ज रिफ्लेक्टिव सरफेसेस। तो जितने भी हमारे सरफेस होते हैं या फिर डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स होते हैं अर्थ पर, तो जैसे ही सनलाइट आती है उनसे रिफ्लेक्ट बैक होती है और कुछ एक एब्जॉर्ब कर ली जाती है उन्हीं ऑब्जेक्ट से। तो यहाँ पर क्या होता है, when the white surfaces of ice and snow are highly reflective they radiate most of the heat that reaches them back. तो यहाँ पर क्या होता है, जब हमारा नॉर्मल सरफेस होता है और सनलाइट जब यहाँ पर आकर करती है तो 80 टू 90 परसेंट जो सनलाइट होती है वो जो लैंड होता है वो एब्जॉर्ब करता है, वहाँ की वेजिटेशन उसे एब्जॉर्ब करती है। लेकिन जो 10 परसेंट होता है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है और 20 परसेंट हमारा जो और किसी रीज़न से भी वहाँ पर रिफ्लेक्शन जो है वो हमें देखने को मिलती है। सो, यहाँ पर जो स्नो कवर्ड एरिया आएगा, यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन होगी वो अराउंड 85 टू 90 परसेंट होगी, लेकिन जो एब्जॉर्प्शन है वो बहुत ज़्यादा कम होगी क्योंकि आइस आइस का जो Albedo है वो बहुत ज़्यादा होता है, इनकी रिफ्लेक्टिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है। तो Albedo का मतलब होता है कि एक ऑब्जेक्ट कितना ज़्यादा रिफ्लेक्ट बैक करता है। सो हाई Albedo होगी तो यहाँ पर हाई रिफ्लेक्शन होगा। तो आइस जब ज़्यादा रिफ्लेक्ट बैक करेगी सनलाइट को तो उसका Albedo भी ज़्यादा हो जाएगा। उसी तरह जो हमारा नॉर्मल सरफेस होगा वहाँ पर जो Albedo है वो कम होगा क्योंकि वहाँ पर एब्जॉर्प्शन जो है वो ज़्यादा होगी। सन की रेडिएशन जब हमारे पोलर रीजन्स में जाती है तो आइस की वजह से 85 टू 90 परसेंट जो हमारे सनरेज होती हैं वो रिफ्लेक्ट कर जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारी आइस की जो Albedo है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। इसी वजह से जब हमारी आइस है वो यहाँ पर मेल्ट नहीं होगी क्योंकि वो कुछ भी हीट को एब्जॉर्ब नहीं करेगी, वो हीट को रिफ्लेक्ट बैक करेगी इनटू द स्पेस, जिसकी वजह से हमारे आइस कवर्ड एरिया जो है वो कभी भी मेल्ट नहीं होते या जो उनका मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत कम होता है। लेकिन आने वाले जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं या फिर हम बोले क्लाइमेट चेंज के बारे में, सो यहाँ पर मेल्टिंग पॉइंट इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि एक्सट्रीम हीट की वजह से जो यह ह्यूमन हीट है या फिर जो हमारी नेचुरल ग्लोबल वार्मिंग है उसकी वजह से जो मेल्टिंग पॉइंट है आइस का वो बहुत बढ़ गया है। उससे नहीं फर्क, जैसे बहुत सारे कोस्टल एरियाज में भी हमें सी लेवल जैसी प्रॉब्लम देखने को मिलती हैं। लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, SHARE करें एंड कमेंट करें। और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले।